बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपका my English course book standard eight का थर्ड लेसन। ये पोएम है जिसका नाम है Trees Are the Kindest Things I Know. अभी हम इसको पढ़ेंगे। This is written by Harry Behn, H silent. Trees are the kindest things I know, they do not harm, they simply grow. Trees यानी पेड़, are the kindest things I know. Kind kind यानी सबसे मेहरबान, काइंडेस्ट यानी सबसे ज़्यादा मेहरबान। पेड़ सबसे ज़्यादा मेहरबान चीज़ें होती हैं जिनको मैं जानता हूँ। They do not harm, they simply grow. यानी वो हार्म यानी नुकसान, वो किसी का नुकसान नहीं करते, वो नुकसान नहीं करते, दे सिंपली ग्रो यानी वो सिर्फ बढ़ते हैं, वो नुकसान नहीं करते, वो सिर्फ बढ़ते हैं। ग्रो यानी बढ़ना। And spread a shade for sleepy cows and gather birds among their boughs. And spread a shade for sleepy cows. Spread यानी फैलाना, शेड यानी छाव, स्लीपी काउज, काउज यानी गाय, गैया मैया जो होती है, गाय होती है, उसका एडजेक्टिव क्या है इधर? स्लीपी यानी नींद से भरी हुई, जिनको नींद आती है। जब हमें नींद आ रही होती है बहुत, हम क्या बोलते हैं? हम स्लीपी हैं। तो स्लीपी यानी नींद भरी हुई। And spread a shade for sleepy cows यानी जिन जो गायों को नींद आ रही होती है उनके लिए वो छाव देते हैं। And gather birds among their boughs. Boughs means branches. Gather birds यानी बर्ड्स को, गैदर यानी एकत्रित करना, गैदर बर्ड्स यानी पक्षियों को, चिड़िया को गैदर करते हैं अमंग देयर बाउज। बाउज यानी ब्रांचेस, ब्रांचेस यानी डालियाँ पेड़ की। They give us fruit in leaves above and wood to make our houses of. They give us fruit in leaves above यानी वो फ्रूट यानी फल, वो गिव यानी देना, वो हमको फल देते हैं। इन लीव्स अबव यानी इन यानी जो पत्तियाँ होती हैं ऊपर उनमें। And wood to make our houses of, wood लकड़ी, और लकड़ी हमारे घरों को बनाने के लिए। And leaves to burn on Halloween and in the spring new buds of green. And leaves to burn, leaves यानी पत्तियाँ, जलान, टू बर्न, बर्न यानी जलाना। And leaves to burn on Halloween. Now what is Halloween? A festival in autumn observed in western countries. Western countries यानी जहाँ पे मोस्टली क्रिश्चियन कल्चर फॉलो होता है, क्रिश्चियन डोमिनेंट रिलीजन होता है, जैसे अमेरिका हो गया, कनाडा हो गया, ऐसे कंट्रीज।
उनका फेस्टिवल होता है हैलोवीन, जब सब अलग अलग वेश में तैयार होते हैं और जाते हैं। And leaves to burn on Halloween and in the spring new buds of green, यानी पत्तियाँ हैलोवीन पे जलाने के लिए। And in the spring, spring season सबको मालूम है, बारिश के बाद का, जब सब खिला खिला होता है, सब हरा भरा होता है। न्यू बड्स ऑफ ग्रीन यानी पूरे हरे भरे, बारिश के बाद पेड़ सब हरे भरे होते हैं। न्यू बड्स ऑफ ग्रीन यानी हरा भरा सब। They are the first when day's begun to touch the beams of morning sun, यानी they are the first when days begun यानी वो पहले होते हैं जब दिन शुरू होता है, शुरू हो चुका होता है। बिगन यानी शुरू हो चुका है। To touch the beams of morning sun, to touch the beams, beams यानी रेज यानी किरणें, टच यानी छूना, मॉर्निंग सन यानी सुबह का सूरज। वे पहले होते हैं जब दिन शुरू हो चुका होता है, सूरज की, सुबह के सूरज की किरणों को छूने वाले। They are the last to hold the light when evening changes into night, यानी वे आखिरी होते हैं, होल्ड यानी पकड़ना, लाइट यानी रोशनी, रोशनी को पकड़ने वाले। When evening changes into night, जब शाम रात में, चेंजेस यानी बदलना, जब शाम रात में बदलती है। And when a moon floats on the sky they hum a drowsy lullaby. And when a moon floats on the sky यानी जब एक चाँद आकाश में, फ्लोट्स यानी तैरना, तो जब एक चाँद आकाश में फ्लोट करता है, they hum a drowsy lullaby, वो हम यानी गाना, खुशी से गाना, they hum a drowsy lullaby. Drowsy यानी वापस से सेम, इधर देखा हमने स्लीपी, स्लीपी का सिनोनिम है ड्राउजी, सिनोनिम यानी सेम मतलब, यानी स्लीपी और ड्राउजी का मतलब एक ही है। ड्राउजी भी एक और वर्ड है, जब यानी किसी को नींद से भरा हुआ उसको ड्राउजी बोलते हैं। Lullaby soft slow song to put children to sleep. Lullaby एक ऐसे ही जो हम छोटे बच्चों को जो गाते हैं गाना उनको सुलाने के लिए, उसको ललाबाय बोलते हैं। जब एक चाँद आकाश में तैरता है, फ्लोट करता है, वे यानी पेड़ एक ड्राउजी नींद से भरी हुई ललाबाय गाते हैं। Of sleepy children long ago, trees are the kindest things I know. Of sleepy children long ago यानी they hum a drowsy lullaby, वो एक ड्राउजी ललाबाय गाते हैं जो बच्चों को नींद आ रही होती है बहुत पहले उनके लिए। Trees are the kindest things I know, पेड़ सबसे मेहरबान चीज़ें होती हैं जिनको मैं जानता हूँ।
Trees are the kindest things I know. They do not harm, they simply grow and spread a shade for sleepy cows and gather birds among their boughs. They give us fruit in leaves above and wood to make our houses of and leaves to burn on Halloween and in the spring new buds of green. They are the first when day's begun to touch the beams of morning sun. They are the last to hold the light when evening changes into night. And when a moon floats on the sky, they hum a drowsy lullaby of sleepy children long ago. Trees are the kindest things I know.